प्यारे बच्चों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल edubeam में। बच्चों ये लेक्चर आठवीं क्लास की चैप्टर नंबर फर्स्ट rational number के ऊपर होने वाला है। बच्चों आप मैं आपको पढ़ाऊँगा rational number होते क्या हैं, rational number के ऊपर बेसिक ऑपरेशंस वगैरह वगैरह। बट rational number को स्टडी करने से पहले चलिए हम अपनी प्रीवियस नॉलेज यानी जो हमने सिक्स क्लास में स्टडी करा था उसको थोड़ा सा जांच लेते हैं। तो सिक्स क्लास में बच्चों हमने स्टडी करा था सबसे पहले नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर्स या जिन्हें आप काउंटिंग नंबर के नाम से भी जानते हैं। नेचुरल नंबर या counting number, number such as 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and so on. यानी हम कह सकते हैं एक ग्रुप और collection of numbers which starts from 1, यानी वो कलेक्शन या वो ग्रुप ऑफ नंबर जो हमारा 1 से स्टार्ट होता है। यानी ये सभी नेच-, ये नंबर जो हैं 1 2 3 4 5 6 7 एंड सो ऑन, ये सभी हमारे नेचुरल नंबर होते हैं। फिर हम उसके बाद में थोड़ा सा आगे बढ़े थे तो हमने होल नंबर को भी डिफाइन करा था और होल नंबर को स्टडी करा था। तो होल नंबर क्या होते हैं, यदि हम, अ, नेचुरल नंबर के कलेक्शन के अंदर अगर हम जीरो को इंक्लूड कर देते हैं तो हमें जो कलेक्शन मिलता है वो होल नंबर कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं अ ग्रुप ऑफ, ग्रुप या collection of numbers which starts from 0, such as 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and so on. तो ये सभी हमारे होल नंबर होते हैं और इससे सेवन, ये सेवन पे स्टॉपिंग नहीं है, मतलब सेवन सो ऑन का मतलब डॉट डॉट मीन्स कि नंबर आगे बढ़ते चले जाएंगे। तो हमने वहाँ पे इतना भी स्टडी करा था। इसके बाद हमने आगे बढ़ते हुए हमने ये भी पढ़ा था कि पॉजिटिव नंबर होते क्या हैं। पॉजिटिव नंबर होते हैं यानी जिनके आगे प्लस लगा हो या ना लगा हो वो भी प्लस वाले कहलाते हैं। यानी हम कह सकते हैं पॉजिटिव नंबर को प्लस वाले, यानी जिनके आगे प्लस साइन लगा हो या ना भी लगा हो उन्हें हम पॉजिटिव नंबर कहेंगे। हमने नेगेटिव नंबर को भी डिफाइन करा था। नेगेटिव नंबर जिनके आगे माइनस साइन लगा हो, इंक्लूड हो माइनस साइन, यानी माइनस वाले, सच एज जैसे minus three, minus five, minus nine etcetera. तो बच्चों ये हमने स्टार्टिंग करा था नेचुरल नंबर से, यानी collection of number which start from one, such as one, two, three, four, five, six, seven and so on. Whole number means जब हम नेचुरल नंबर के अंदर जीरो को इंक्लूड कर देते हैं तो हमें जो कलेक्शन मिलता है वो होल नंबर कहलाता है। तो स्टूडेंट आपको इनके बीच में डिफरेंस भी नज़र आ रहा होगा कि हम सभी नेचुरल नंबर को, सभी नेचुरल नंबर को हम होल नंबर कह सकते हैं, क्योंकि जो नेचुरल नंबर है अगर हम जीरो को हाइड करें तो इसके अंदर इंक्लूड होते हैं, बट हम सभी होल नंबर को नेचुरल नंबर नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि जीरो नेचुरल नंबर के कलेक्शन में इंक्लूड नहीं था। ठीक है बच्चों, फिर पॉजिटिव नंबर का मीनिंग मैंने यहाँ पे पॉजिटिव नंबर का मीनिंग बस जस्ट ये है कि जो प्लस वाले होते हैं, यानी अगर प्लस का साइन अगर आपके, अ, उसके नंबर के आगे है नहीं तब भी वो प्लस का कहलाएगा, बट नेगेटिव नंबर जो होते हैं उनके आगे माइनस साइन लगाना कंपलसरी है, तभी वो नेगेटिव नंबर कहलाएंगे, अदरवाइज वो नेगेटिव नंबर नहीं कहलाएंगे। हम थोड़ा आगे बढ़े थे तो हमने स्टडी करा था इंटीजर्स के बारे में। तो इंटीजर्स क्या होते हैं स्टूडेंट? इंटीजर होते हैं यदि हम होल नंबर के अंदर, यदि हम होल नंबर के कलेक्शन के अंदर नेगेटिव ऑफ नेचुरल नंबर भी, अ, इंक्लूड कर दें तो हमें इंटीजर मिलता है। यानी हम इंटीजर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Integers a combined collection of natural numbers and negative of natural number, यानी a combined collection of natural numbers and negative of natural number. हम ये भी कह सकते हैं नेचुरल नंबर को अगर हम, हम, अ, होल नंबर को भी इंक्लूड कर दें तो हम इसको इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं, a combined collection of whole numbers, whole numbers and negative of natural number, यानी इन दोनों, अ, कलेक्शन को इंक्लूड कर दें, यानी whole number zero, one, two, three, four and so on. अब नेचुरल नंबर क्या होते हैं हमारे? One, two, three, four, five, six and so on. But negative of natural number means कि माइनस साइन इंक्लूड कर देते हैं, तो ये हमारे इंटीजर बन जाते हैं। हमने सिक्स क्लास में स्टूडेंट इनके ऊपर basic operation such as addition, subtraction, multiplication and division बहुत अच्छी तरीके से स्टडी करा था। बट यहाँ हम इस क्लास में रैशनल नंबर को डिफाइन करने जा रहे हैं। तो रैशनल नंबर को डिफाइन करने के लिए ये सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको एक क्विक रिकैप कराया है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट हम एट क्लास के जो रैशनल नंबर है उसको डिफाइन करते हैं कि रैशनल नंबर होता क्या है। Rational number, तो बच्चों रैशनल नंबर होते हैं हमारे, उन नंबरों को रैशनल नंबर कहा जाता है जो पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं। यानी पी बाई क्यू की फॉर्म में होने का मतलब क्या हो गया, यानी उनका एक अपर पार्ट होना चाहिए और एक लोअर पार्ट होना चाहिए। यानी हम एक प्रॉपर तरीके से कैसे डिफाइन कर सकते हैं, the numbers which can be express, कई बुकों में रिटर्न भी लिखा होगा तो मैं रिटर्न लिख देता हूं, written in the form of P by Q where P and Q are integers. Integers यहाँ पे हमने स्टडी करा अभी, यानी combined collection of whole number and negative of natural number, where P and Q are integers and Q should not be equal to 0 are called rational numbers. For example के लिए बच्चों नंबर जैसे सेवन बाय थ्री, ये भी हमारा रैशनल नंबर है, यानी अपर पार्ट ये पी है, पी है और ये क्यू है। माइनस नाइन ओवर टू भी रैशनल नंबर है, जीरो ओवर सेवन भी रैशनल नंबर है। बट बच्चों सेवन बाय जीरो ये डेफिनेशन को फॉलो नहीं करता है, इसलिए रैशनल नंबर नहीं है, क्योंकि आपने डेफिनेशन में देखा होगा कि the numbers which can be express और written in the form of P by Q, where P and Q are integers and Q should not equal to zero. तो यहाँ पे जीरो यानी जो, अ, लोअर टर्म है या लोअर नंबर है वो जीरो हो गया है, इसलिए ये मैथमेटिक्स में रैशनल नंबर को डेफिनेशन को फिट नहीं बैठता, इसलिए ये हमारा रैशनल नंबर नहीं है। बच्चों एक और क्वेश्चन मेरा ये बनता है आपसे कि अभी हमने इससे पहले पढ़ा था नेचुरल नंबर, होल नंबर और इंटीजर्स पढ़े थे, क्या वो सब भी इस रैशनल नंबर के कलेक्शन में आते हैं? चलिए देखते कैसे आते हैं। अगर आपको ये नोट डाउन करना है तो आप इसको वीडियो को पॉज करके आप इसको नोट कर सकते हैं। तो चलिए मैं मिटा देता हूँ। नेचुरल नंबर यानी मैं नेचुरल नंबर हमने पढ़ा था अभी, natural numbers 1 2 3 4 5 6 and so on, ये सभी के सभी हमारे नेचुरल नंबर है। क्या ये पी वाई क्यू की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं? बिल्कुल स्टूडेंट, क्योंकि अगर हम किसी भी नंबर को 1 से डिवाइड करते हैं तो उन पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो बच्चों बट बच्चों ये देखो, ये भी पी वाई क्यू की फॉर्म में आ गए, तो ये भी नेचुरल नंबर भी हमारे रैशनल नंबर कहे जा सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम होल नंबर को देखें, होल नंबर्स को हमने डिफाइन करा था जैसे 0, 1, 2, 3, 4, 5 एंड सो ऑन, ये सभी होल नंबर है। क्या मैं इनको डिवाइड कर सकता हूँ 1 से? ऑब्वियसली 1 से अगर हम डिवाइड करते हैं किसी भी नंबर को तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो ये भी अब हमारे पी बाई क्यू की फॉर्म में हो गए, यानी होल नंबर को भी हम रेशनल नंबर कह सकते हैं। सिमिलरली इंटीजर्स, इंटीजर्स थे हमारे जैसे minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three. क्या ये सब भी हमारे रेशनल नंबर हैं? बिल्कुल रेशनल नंबर है, क्योंकि हम इनके भी, अ, इनको भी डिवाइड कर सकते हैं 1 से, और 1 से इनमें कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो ये भी हमारे पी बाई क्यू की फॉर्म में हो गए और ये भी रेशनल नंबर है। तो I hope आपको, अ, रेशनल नंबर का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। यानी रेशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिन्हें पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां पी और क्यू तो हमारे इंटीजर होते हैं, बट जो क्यू है वो कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा, तो उन्हीं को हम रेशनल नंबर कहेंगे। यानी नेचुरल नंबर भी रेशनल नंबर है, होल नंबर भी रेशनल नंबर है, इंटीजर्स भी हमारे रेशनल नंबर में, because हम इनको डिवाइड कर सकते हैं 1 से, क्योंकि 1 से डिवाइड करने में इन पर कोई भी इफेक्ट नहीं होने वाला है। तो आपको अच्छी तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि रेशनल नंबर होते क्या हैं। चलिए अ, मिटा देता हूँ मैंने, आप नोट डाउन कर लो, वीडियो को पॉज करके आप कर सकते हो ऐसा। तो अब, अ, parts of rational number क्या होते हैं? Parts of a rational number. बच्चों हमने पढ़ा था कि rational number P by Q की फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो जो, अ, अपर इंटीजर है उसे हम न्यूमरेटर के नाम से भी जानते हैं, न्यूमरेटर। और जो बिलो नंबर है यानी बिलो इंटीजर है उसको हम कहते हैं डिनोमिनेटर। हम इसे शॉर्ट में या एब्रीविएशन में एन आर और इसे डी आर भी दिखा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे सेवन बाय थ्री, यहाँ पे इस रेशनल नंबर का जो न्यूमरेटर है वो 7 है और डिनोमिनेटर है वो है 3 है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, माइनस थ्री बाय सेवनटीन, यहाँ पे न्यूमरेटर है हमारा माइनस थ्री और डिनोमिनेटर जो है वो हमारा 17 है।
तो आपको, अ, parts of rational number, rational number के दो ही पार्ट होते हैं हमारे, एक तो न्यूमरेटर यानी जो अपर इंटीजर होता है उसे न्यूमरेटर कहते हैं, और जो, अ, बिलो न्यूमरेटर, डिजिट होती है या नंबर होता है या इंटीजर होता है उसे हम डिनोमिनेटर के नाम से जानते हैं। तो आपको ये समझ में ही आ गया होगा कि रेशनल नंबर के दो पार्ट होते हैं और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, ठीक है। तो चलिए आगे को बढ़ते हैं हम अच्छी तरीके से। अब एक फॉर्म पढ़ते हैं हम, लोएस्ट फॉर्म। लोएस्ट फॉर्म या इसे सिंपलेस्ट फॉर्म के नाम से भी कहते हैं, simplest form of a rational number. Simplest या lowest form of a rational number का मतलब क्या होता है बेटा? लोएस्ट या सिंपलेस्ट फॉर्म को एक ही नाम है, दोनों हम, अ, नाम तो अलग-अलग से बोलते हैं लेकिन दोनों का मीनिंग सेम है। कोई रेशनल नंबर सिंपलेस्ट फॉर्म में कब कहा जाएगा, यानी सिंपलेस्ट फॉर्म में रेशनल नंबर तब कहा जाएगा जब उसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो अदर देन वन, यानी सिर्फ वन के अलावा इनके बीच में, यानी इन दोनों नंबरों का कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो, तब हम कहेंगे कि ये नंबर हमारा, अ, लोएस्ट फॉर्म या सिंपलेस्ट फॉर्म में है। इसको मैं एग्जाम्पल से समझाता हूँ, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा इसके बारे में लिखवाता हूँ। A number, a rational number से P by Q is said to be in it lowest form if there is no common factor between P and Q other than 1. बुकों में बच्चों इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि P और Q का HCF 1 हो, यानी इसका मतलब यही होता है कि अगर उनके बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है तो उनका HCF 1 है। तो हम दूसरे शब्दों में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इसे कि that is HCF of P and, uh, P and Q is 1। अगर ऐसा है तब भी, भी वो रेशनल नंबर हमारा लोएस्ट फॉर्म या सिंपलेस्ट फॉर्म में कहा जाएगा। ठीक है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हो, फिर मैं आपको बताता हूँ किसी नंबर, किसी नंबर का सिंपलेस्ट फॉर्म को एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूँ। तो मैं ऊपर का तो parts of rational number है, आप इसको पॉज करके वीडियो को उतार सकते हैं।
फॉर एग्जाम्पल 8 बाय 6 है, ये अभी लोएस्ट फॉर्म या सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है, क्योंकि 8 और 6 के बीच में जो सबसे बड़ा कॉमन है वो अभी 2 है। अगर हम 2 से डिवाइड कर देते हैं इनको, दोनों नंबरों को 2 से डिवाइड कर देते हैं तो हमें मिलता है 4 और डिनोमिनेटर में मिलता है 3। ठीक है, तो ये अब लोएस्ट फॉर्म में है। क्यों? क्योंकि इधर अब 4 और 3 के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है सिर्फ 1 के अलावा। तो आपको लोएस्ट फॉर्म समझ में आ गई होगी कि लोएस्ट फॉर्म का मीनिंग होता है कि कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो किसी रैशनल नंबर के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सिर्फ 1 के अलावा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, आप इसको थोड़ा सा आपका और क्लियर होगा। माइनस ट्वेंटी सेवन बाय सिक्स है। अब माइनस ट्वेंटी सेवन बाय सिक्स में एक सबसे बड़ा कॉमन क्या है, ये भी ट्वेंटी सेवन भी 3 से डिविजिबल है और हमारा 6 भी थ्री से डिविजिबल है। अगर हम दोनों नंबरों को यानी दोनों इंटीजरों को अगर हम डिवाइड कर देते हैं 3 से तो हमें मिलता है थ्री नाइन, और 6 से डिवाइड करेंगे 3 को तो 2 टाइम्स में जाएगा। अब लेकिन अब इन दोनों नंबरों के बीच में यानी न्यूमरेटर माइनस नाइन और 2 के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है अदर देन 1, तो ये हमारे लोएस्ट फॉर्म में और यहाँ ये नंबर भी हमारा लोएस्ट फॉर्म में है। तो आपने सिक्स क्लास में नंबरों को रिड्यूस करना भी सीखा था, लोएस्ट फॉर्म में किस तरीके से रिड्यूस करते हैं। तो आपको स्टूडेंट समझ में आया होगा कि लोएस्ट फॉर्म होती क्या है, यानी irrational number is said to be in uh, irrational number, for example p by q is said to be in lowest form if there is a no common factor between p and q other than 1। यानी p और q यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सिर्फ 1 के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो वो हमारा लोएस्ट फॉर्म में कहलाता है। या हम दूसरे शब्दों में इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं कि अगर p और q का HCF 1 है तो भी हमारा वो रैशनल नंबर क्या कहलाएगा, लोएस्ट फॉर्म में कहलाएगा। इसके लिए एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हो, जैसे एट बाय सिक्स ये एक रैशनल नंबर है क्योंकि ये अपर वाला पार्ट, ये अपर इंटीजर जो है इसका वो न्यूमरेटर है और लोअर पार्ट जो है इसका यानी लोअर इंटीजर है वो हमारी डिनोमिनेटर है। तो ये पी बाई क्यू की फॉर्म में। अब यहाँ पे देखो आप कि 8 जो है और 6 जो है अभी ये डिविजिबल हो सकते हैं, यानी इन दोनों में एक कॉमन फैक्टर है जो दोनों को डिवाइड करता है, वो है यहाँ पे 2। तो आप इन, न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को टू से डिवाइड करेंगे तो ये रिड्यूस हो जाएगा इस फॉर्म में। तो यानी एट बाय सिक्स की जो लोएस्ट फॉर्म है या सिंपलेस्ट फॉर्म है वो फोर बाय थ्री है। सिमिलरली यहाँ पे देखिए आप minus twenty seven by six है, यहाँ पे भी ये अभी लोएस्ट फॉर्म में नहीं है, यानी ये सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है, क्योंकि ट्वेंटी सेवन भी अभी थ्री से डिविजिबल है और सिक्स भी थ्री से डिविजिबल है, यानी थ्री इनका एक कॉमन फैक्टर है। अगर हम थ्री से दोनों दोनों नंबरों को डिवाइड कर दें, यानी ट्वेंटी सेवन और सिक्स को, तो हमें मिल जाएगी इसकी simplest form minus nine by two. तो ये इसकी लोएस्ट फॉर्म है। तो आप I hope कि आपको लोएस्ट फॉर्म भी समझ में आ गई होगी रैशनल नंबर की। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए बच्चों हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं positive and negative rational numbers के बारे में। बच्चों पॉजिटिव और नेगेटिव रैशनल नंबर होते क्या हैं? पॉजिटिव और नेगेटिव जो रैशनल नंबर है वो अपने साइन की वजह से कहलाते हैं। यानी अगर किसी रैशनल नंबर के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम साइन है, आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव, तो वो हमारा पॉजिटिव रैशनल नंबर कहलाएगा। और अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों में डिस्टिंक्ट साइन है, यानी अलग अलग साइन है, तो वो हमारा कहलाता है नेगेटिव रैशनल नंबर। तो हम एक तरीके से प्रॉपर डिफाइन कैसे करते हैं इसे? Positive rational number, the rational numbers The rational numbers having same sign in numerator and denominator are known as a positive rational number. यानी सेम साइन बड़ा इंपॉर्टेंट है। सेम साइन पे आप थोड़ा सा फोकस करें, जैसे मैं एग्जांपल से समझाता हूं आपको। Minus seven over minus nine, यहाँ पे न्यूमरेटर, मैं न्यूमरेटर के अंदर भी माइनस साइन है, यानी न्यूमरेटर के सामने जो है हमारा माइनस साइन है और डिनोमिनेटर के सामने भी माइनस साइन है। तो यहाँ पे वैसे अगर, अ, बच्चे जैसे अपनी भाषा में कहते हैं कि माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो ये अगेन हमारा पॉजिटिव RATIONAL NUMBER बन जाएगा। और अगर एग्जाम्पल के लिए हम बात करते हैं जैसे कि सेवन है प्लस में और ये थर्टीन है, तो यहाँ पे मैंने भी आपको पहले ही बताया था पॉजिटिव का नम-, नंबर का मतलब अगर इसके आगे प्लस है तब भी, भी प्लस का कहलाएगा और नहीं भी है तब भी, भी प्लस का। तो यहाँ पे सेवन जो न्यूमरेटर है वो प्लस का है यानी पॉजिटिव है, और जो थर्टीन है वो भी हमारा पॉजिटिव है, यानी सेम साइन की वजह से ये RATIONAL NUMBER हमारा क्या कहलाएगा, ये पॉजिटिव RATIONAL NUMBER है। सिमिलरली ये भी हमारा पॉजिटिव RATIONAL NUMBER है, क्योंकि आपने देखा होगा जब ये, अ, माइनस माइनस था, क्योंकि माइनस माइनस अगर हम कट करते हैं तो वो प्लस, अ, बन जाता है ऑटोमेटिकली, ठीक है ना। तो सेवन बाय नाइन ये भी हमारा RATIONAL NUMBER पॉजिटिव है। अगर हम इस फॉर्म में भी दे रखा है, यानी दोनों साइन, अ, माइनस के दिए, जैसे थ्री ओवर माइनस फाइव है, तो ये हमारा पॉजिटिव RATIONAL NUMBER कहलाएगा, नेगेटिव नहीं कहलाएगा, ये, ये पॉजिटिव RATIONAL NUMBER कहलाएगा। कहीं आप इसको सोच रहे हो कि भाई माइनस साइन है तो कैसे नेगेटिव है, माइनस साइन यानी आप डिफाइन, हमने डिफाइन जहाँ कराए हैं, आप डेफिनेशन को आप देख सकते हो, the rational numbers having same sign in numerator and denominator are known as a positive rational numbers कहलाते हैं, यानी वो हमारे पॉजिटिव RATIONAL NUMBER कहलाते हैं, यानी उनके डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में क्या होना चाहिए, सेम साइन होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा नेगेटिव RATIONAL NUMBER क्या होते हैं, यदि अगर डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में दोनों में डिफरेंट साइन है तो वो हमारे लिए क्या कहलाते थे, हमारे नेगेटिव RATIONAL NUMBER कहलाते हैं। तो नेगेटिव RATIONAL NUMBER को हम, अ, मैं एग्जाम्पल के जरिए समझा सकता हूँ आपको, आप डिफाइंड आप खुद भी कर सकते हो, या नेगेटिव RATIONAL NUMBER क्या होता है। अब बिल्कुल सिमिलरली डिफाइन कर सकते हो, the rational numbers having different sign in numerator and denominator are known as a negative rational number. तो आप उसको डिफाइन कर सकते हो, डेफिनेशन की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, आप समझ भी सकते हो उसको। जैसे एग्जाम्पल के लिए माइनस सेवन ओवर थ्री, यहाँ न्यूमरेटर तो नेगेटिव है, नेगेटिव इंटीजर है, लेकिन डिनोमिनेटर जो है वो हमारा पॉजिटिव इंटीजर है। तो यहाँ एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव है, इसलिए ये पूरा की पूरा नंबर हमारा क्या कहलाएगा, नेगेटिव RATIONAL NUMBER। Similarly टू ओवर फाइव। यहाँ डिनोमिनेटर में माइनस का साइन है, तो ये भी हमारे लिए क्या कहलाएगा, एक तरीके से नेगेटिव RATIONAL NUMBER कहलाता है। तो आप I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। हम नेक्स्ट क्लास में हम मिलते हैं आपको RATIONAL NUMBER के ऊपर जो है हमारा, उसके ऊपर हम फंडामेंटल ऑपरेशन जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन करना सीखेंगे। वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, आपको हर क्लास में वो हेल्प करेगा। जैसे आपको, अ, नाइन्थ में, टेंथ में बड़ा वो बेसिक्स टॉपिक है, तो आपको बड़ा एड मिलेगी इससे नाइन्थ और टेंथ क्लास के कई सारे कॉन्सेप्ट को समझने में। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अ, with fundamental operation with rational numbers. Thank you.